प्रिय विद्यार्थियों, संस्कृत की इस कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम दसवें पाठ का अभ्यास कार्य करने जा रहे हैं। तो प्रश्न नंबर एक, लिखन्तु वदन्तु च आम अथवा न। किम गुणः सौंदर्यस्य आभूषणं भवति? क्या गुण सौंदर्य का आभूषण है, सुंदरता का आभूषण है? आम। किम स्वर्णस्य आभूषणम एव श्रेष्ठ भवति? क्या सोने का आभूषण ही श्रेष्ठ है? न। किम परिश्रमेण कार्यस्य फलं प्राप्तं भवति? क्या मेहनत से काम का फल प्राप्त होता है? आम। किम बुद्धिमान एव शास्त्रस्य लाभः प्राप्नोति? आम। क्या बुद्धिमान ही शास्त्र का लाभ प्राप्त करता है? आम। किम एकेन हस्तेन तालिका वादनं भवति? क्या एक हाथ से ताली, ताली का वादन होता है? न, एक हाथ से ताली नहीं बजती है। प्रश्न नंबर दो, मंजुषाया उचितं पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। हस्तस्य आभूषणं दानं भवति। नंबर दो, विद्यां प्राप्य मनुष्य विनम्रः भवति। नंबर तीन, परिश्रमं बिना मानव फलं न प्राप्नोति। नंबर चार, ज्ञानवान जन यदि क्षमाशीलः भवति ताहि सः सम्मानं प्राप्नोति। ज्ञानवान मनुष्य यदि क्षमाशील है, होता है तो उसका सम्मान होता है। बुद्धिमान जन एव शास्त्राणां ज्ञानं प्राप्तुं शक्नोति। बुद्धिमान ही, बुद्धिमान मनुष्य ही शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त कर सकता है। प्रश्न नंबर तीन, उचित प्राय पदम चित्वा, प्राय पदम चित्वा लिखंतु। उचित प्राय प्राय शब्द को चुनकर लिखो। अवर्णम आभूषणम, तालिका करतल ध्वनि, लोचनाभ्याम पात्रताम, योग्यताम पात्रताम योग्यताम, लोचनाभ्याम नेत्र, नेत्राभ्याम और पात्रताम योग्यताम, प्राज्ञा बुद्धि। फिर आगे आ गया प्रश्न नंबर चार, एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में बोलो और लिखो। नरस्य आभूषणम किम भवति? तो नरस्य आभूषणम किम भवति? रूपम। काभ्याम विहीना दर्पणे द्रष्टुम न शक्नोति। किससे हीन व्यक्ति जो है शीशे में नहीं देख सकता है, दर्पण में नहीं देख सकता, लोचनाभ्याम आंखों से अंधा व्यक्ति जो है। पात्रत्वात् किम आयाति? योग्यता से क्या प्राप्त आता है या क्या प्राप्त होता है? धनम। धर्म कस्मात् भवति? धनात्। धर्म किससे होता है? धर्म से।
धर्म किससे होता है? धन से। अर्थात धर्म के जितने भी कार्य है वो धन से होते हैं। कस्य आभूषणम व्यर्थम भवति? किसका गहना व्यर्थ होता है? स्वर्णस्य। आगे प्रश्न नंबर पाँच, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्ण वाक्येन लिखन्तु। इन प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में लिखो। कस्य सत्यम कस्य आभूषणम भवति? सच किसका गहना होता है? सत्यम कंठस्य आभूषणम भवति। गुणः, प्रश्न नंबर दो, गुणः गुणस्य गुणस्य भूषणम किं भवति? गुणस्य भूषणम ज्ञानम भवति। गुण का गहना ज्ञान होता है। शास्त्रम कस्य किम अपि न करोति? शास्त्रम बुद्धिहीनस्य किमपि न करोति। सुखम कस्मात् प्राप्यते? सुखम धर्मात् प्राप्यते। मनुष्यः परिश्रमं विना कार्यस्य किं न प्राप्नोति? मनुष्य परिश्रमं विना कार्यस्य फलं न प्राप्नोति। प्रश्न नंबर छः, स्थूल पदम आधृत्य प्रश्न निर्माण कुर्वन्तु। स्थूल पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करो। धनेन धर्मस्य कार्याणि भवन्ति, तो धनेन तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप है, तो हमने किम शब्द भी तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप लेना है। पुल्लिंग और नपुंसकलिंग दोनों में होता है तृतीय विभक्ति एक वचन, तो केन धर्मस्य कार्याणि भवन्ति प्रश्न सूचक चिन्ह। केवलं भाग्येन एव कार्यस्य फलं प्राप्तं न भवति, तो कार्यस्य जो है ये षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप है, तो हमने किम शब्द भी षष्ठी विभक्ति एक शब्द एक वचन में लेना है। केवलम भाग्येन एव कस्य फलं प्राप्तं न भवति प्रश्न सूचक चिन्ह। ज्ञानम श्रोत्रस्य आभूषणं भवति, ज्ञानम निपुंसकलिंग का शब्द है, तो किम श्रोत्रस्य आभूषणं भवति। नेत्राभ्यां विहीन दर्पणः दर्पणं द्रष्टुं न शक्नोति, नेत्राभ्यां विहीन दर्पणम जो शब्द आ गया ये निपुंसकलिंग का शब्द प्रथम विभक्ति एक वचन, तो किम द्रष्टुं न शक्नोति। रूपस्य आभूषणं गुणः भवति, रूपस्य आभूषणं कः भवति, गुणः का अर्थ हो गया कः। श्लोकात् उचितं पदं चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। श्लोक से उचित शब्द को चुन करके आपने रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। तो पहला, यथा एकेन हस्तेन तालिका न संपद्यते तथा उद्यमं परित्यज्य कर्मणा फलं न भवेत्।
तो आगे दूसरा, विद्या विनयम ददाति, विद्या विनयम ददाति, विनयात् पात्रतां याति, पात्रत्वात् धनम आपनोति, धनात् धर्मं तत् सुखं प्राप्नोति। आगे मूल्यात्मकः प्रश्न, मूल्यात्मकः प्रश्न, मूल्यात्मक प्रश्न, मधुर वचनानि। अस्मिन् पाठे मानव जीवन उपयोगिना अनेके गुणा उल्लिखिता सन्ति। इस पाठ में मधुर मधुर वचनानि, इस पाठ में मानव जीवन उप, के उपयोग के लिए अनेक गुण लिखे हुए हैं। भवान भवती कान गुणान स्वजीवने धारिष्यति। आप किन किन गुणों को अपने जीवन में धारण करेंगे तान अत्र लिखंतु। तो श्लोकों से छांट कर आपने गुणों को लिखा, दानम, सहनशीलता, क्षमा, धर्मम, सत्यम, विनयात और पात्रत्वात्। तो इन गुणों को जो है धारण करेंगे। तो श्लोकों के अंदर जो गुण लिखे उनको यहाँ पर लिखना आपने। गतिविधि, दानम, सत्संगति, क्षमा, सत्यम, धर्म, ज्ञानम इत्यादीनां विषयानाम अधिकृत्य सूक्तीनां संकलनं कुर्वन्तु, तावि स्वकक्षायां विद्यालयं च अलंकुर्वन्तु। बोलता दान, सत्संगति, क्षमा, सत्य, धर्म, ज्ञान इत्यादि विषयों के आधार पर सूक्तियों का संकलन करते हुए उनको अपनी कक्षा में उन उस उसके द्वारा अप, अपनी कक्षा को और उसके द्वारा अपनी कक्षा को सजाओ, अलंकृत अलंकुर्वन्तु सजाओ। फिर आगे आगे व्याकरण कार्यम, व्याकरण कार्यम <clears throat> व्याकरण कार्य में पठन्तु अवगच्छन्तु च संख्या प्रयोग। यहाँ संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग है, तो पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में आ, संख्याओं का प्रयोग है। तो एक से चार तक की संख्या जो है वो अलग अलग लिंगों में अलग अलग से चलते हैं, ये आपको बताई हुई लिखाई हुई है। तो जरा उसका प्रयोग देखेंगे। एक नर अस्ति, ये पुल्लिंग में वाक्य, एक नर अस्ति, एका महिला अस्ति, एकम चित्रम अस्ति, द्वौ बालकौ स्तः, द्वे बालिके स्तः, द्वे नेत्रे स्तः, त्रय अश्वाः सन्ति, तिस्र माला सन्ति, त्रीणि पुस्तकानि सन्ति, चत्वारः शुकाः सन्ति, चत्स्र चटका सन्ति, चत्वारि व्यजनानि सन्ति। तो यहाँ इन चार वाक्यों के अंदर आपने देखा होगा कि एक, दो, तीन, चार, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में अलग अलग रूप इसके हो जाते हैं एक से चार तक की संख्याओं के। बाकी पाँच से आगे जो सभी लिंगों में जो एक समान रहती है, पंच कुकरा संति, पंच नौका संति, पंच फलानि संति, तीनों लिंगों में आगे पाँच से आगे एक जैसी रहती है। षट वानराः सन्ति, षट घटिका सन्ति, षट पुष्पाणि सन्ति, सप्त पिकाः सन्ति, पिका, पिक, पिकः होता है कोयल, सप्त पिकाः सन्ति, सप्त लेखन्यः सन्ति, सप्त आम्राणि सन्ति, अष्ट वृक्षाः सन्ति, अष्ट धेनवः सन्ति, अष्ट सेफलानि सन्ति। ध्यातव्यं संख्यानां पदानां प्रयोगः विशेषण रूपेण भवति। संख्या शब्दों का प्रयोग विशेषण के रूप में होता है। एकतः चतुरः पर्यन्तं संख्या पदानां प्रयोगः पुल्लिंगे स्त्रीलिंगे नपुंसकलिंगे च पृथक पृथक भवति। एक से चार तक, चार तक की संख्याओं का प्रयोग पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग में अलग अलग होता है। पंचतः अग्रे त्रिषु लिंगेषु समान एव भवति। पांच से आगे तीनों लिंगों में एक समान ही होता है। तो मैंने बता दिया आपको कि एक से चार तक की संख्या जो अलग अलग लिंग होती है और पाँच से आगे सभी लिंगों में एक समान रहता है। तो अभ्यास कोष्ठकात् उचितम संख्या पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। गृहे द्वौ नरौ स्तः। हमने यहाँ द्वौ क्यों भरा? क्योंकि नरौ जो है ये पुल्लिंग का, तो द्वौ जो हमने पुल्लिंग की संख्या भरी। फिर तत्तर पंच जनाः सन्ति, क्योंकि रूप जो रहता है बनता है वो पंच बनता है, पंचा जो है गलत है ये, तो पंच रूप पांच को पंच बोलते हैं, तो तत्र पंच जना, पंच जना सन्ति, वहाँ पांच लोग हैं। आगे तीसरा वाक्य, एकः शिक्षकः पाठयति। एकः, एकः शिक्षकः पाठयति। शिक्षक जो पुल्लिंग है तो एक भी पुल्लिंग की संख्या का प्रयोग किया। चत्वारि मित्राणि क्रीडन्ति। चत्वारि इसलिए है मित्राणि शब्द नपुंसकलिंग है तो चत्वारि भी नपुंसकलिंग की संख्या है। डैश गायिका गाय गी, गीतम गायति, एका गायिका गायिका गीतम गायति, तो एकः, एका गायिका जो आया यहाँ पर, गायिका जो शब्द आया ये पुल स्त्रीलिंग का है तो इसलिए हमने स्त्रीलिंग की संख्या का प्रयोग किया। चतस्रः धेन्वः चरन्ति, चार गाय चरती हैं, तो धेन्वा जो स्त्रीलिंग है तो चतस्र भी हमने स्त्रीलिंग का रूप लिया। मनुष्यस्य द्वौ पादौ भवतः, पादौ जो है ये पुल्लिंग है तो द्वौ भी हमने पुल्लिंग की संख्या का प्रयोग यहाँ पर किया। मनुष्यस्य द्वौ पादौ भवतः, मनुष्य के दो पैर होते हैं। सूर्यः एकः अस्ति, सूर्यः पुल्लिंग है तो एकः जो पुल्लिंग की संख्या का प्रयोग किया हमने, एकः अस्ति। सप्त कन्या पठन्ति, सप्त, सप्त कन्या पठन्ति, दश पुष्पाणि विकसन्ति। आगे अंकानाम स्थाने संख्यावाचक पदेन रिक्त स्थानानि पूरयन्तु।
कि अंकों के स्थान पर संख्या वाचक पद से रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। एकस्यां कक्षायां तो चत्वारिंशत् चत्वारिंशत् छात्राः सन्ति। दले एकादश क्रीडकाः सन्ति। दल में अर्थात एक टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। सभायां पंचाशत् जना सन्ति। सभा में पचास लोग हैं। उद्याने त्रयोविंशति बालिकाः क्रीडन्ति। उद्याने त्रयोविंशति बालिकाः क्रीडन्ति। बगीचे में तेईस लड़कियां खेलती हैं। वृक्षे षोडश वानराः कूदन्ति। पेड़ पर सोलह बंदर कूदते हैं। भारते नवविंशतिः राज्यानि सन्ति। भारत में उनतीस राज्य हैं। भारते नवविंशतिः राज्यानि सन्ति। भारत में उनतीस राज्य हैं। करंडके त्रिंशत् फलानि सन्ति। करंडके अर्थ होता टोकरी में, टोकरी में तीस फल हैं। पक्षे पंचदश तिथियां सन्ति। एक पक्ष में पंद्रह तिथियां होती हैं। मम समीपे पंचत्रिंशत् पुस्तकानि सन्ति। मेरे पास पैंतीस पुस्तकें हैं। तत्र अष्टादश महिला कार्यं कुर्वन्ति। वहाँ अठारह महिलाएं काम कर रही हैं। तो आगे संधि प्रकरण, तो संधि प्रकरण को हम कल पढ़ेंगे, संधि प्रकरण का। तो यहाँ तक हमने आज संख्यावाची शब्द के बारे में पढ़ा और संख्या संख्यावाची शब्दों का अलग अलग लिंगों के बारे में ज्ञान जो है इस वीडियो के माध्यम से किया। तो आज की वीडियो में इतना ही। आप सभी का धन्यवाद। इति ओम शम।